Hello friends, welcome to Recipeana. मैं सौम्या सिंह। आज मेरे किचन में बनने वाली है bhindi ki sabji. तो आप लोग सोच रहे होंगे कि इस bhindi ki sabji में क्या स्पेशल है। ये bhindi ki sabji मसालेदार होने वाली है, झटपट बनती है और आप इसे रोटी, पराठे, पूड़ी या चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। वैसे ये सब्जी टिफ़िन में बहुत ही बढ़िया लगती है। तो यहाँ मैंने आधा किलो भिंडी को अच्छे से वॉश करके सुखा लिया। उसके बाद मैं भिंडी को काट रही हूँ। तो मैंने सबसे पहले बीच से चीरा लगाया है और साइड से भी चीरा लगाया है, और अगर बड़ी भिंडी है तो बीच से भी चीरा लगा देंगे, छोटी है तो आप बस ऊपर से चीरा लगा दें। तो भिंडी को मैंने काट लिया है बढ़िया से। अब मैं यहाँ दो मीडियम साइज़ की प्याज ली हूँ और इसे मैं लच्छेदार काट लेती हूँ। आज bhindi ki sabji बनेगी सरसों के तेल में। अगर आप सरसों का तेल यूज़ नहीं करते हैं तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में डाल देते हैं सरसों का तेल, और जब भी bhindi ki sabji बनती है तो थोड़ा सा तेल ज़्यादा ही यूज़ होता है। यहाँ मैंने कुछ खड़े मसाले जैसे मेथी, अजवाइन, लाल मिर्च और मंगरेल लिया है। इसे गरम तेल में डाल देते हैं और बढ़िया सा एक तड़का लगा लेते हैं। कटी हुई प्याज डालेंगे। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, तो केवल 30 से 40 सेकेंड इसे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो किसे किसे bhindi ki sabji खाना पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आप इसे किस तरह बनाते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो यहाँ मैंने कटी हुई भिंडी डाल दी है और प्याज और भिंडी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमें इसे ढकना नहीं है, इसे हमें खोलकर ही पकाना है, क्योंकि भिंडी में लसपन होता है। अगर आप इसे तुरंत ढक देंगे तो इसमें लसपन आ जाएगा और भिंडी आपस में चिपक जाएगी। तो फ्लेम को मीडियम टू हाई रखें और बीच-बीच में इसे चलाते रहें। तो यहाँ मैंने कुछ लहसुन की कली ली है, इसे हमें कूटना है यानी क्रश करना है। अगर आप मोटे जवे वाले ले रहे हैं लहसुन की कली तो लगभग 6 से 7 लहसुन की कली लें। और लहसुन की कली का जो टेस्ट आता है यानी लहसुन का टेस्ट जो भिंडी में आता है वो बहुत ही बढ़िया लगता है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। लगभग 8 से 10 मिनट हो गए हैं और यहाँ मैंने भिंडी को बीच-बीच में चलाया है। तो मुझे bhindi ki sabji बहुत पसंद है और मैं कई तरीके से इसे बनाती हूँ। आप इसे किस तरीके से बनाते हैं और भिंडी के अलावा कौन सी सब्जी खाना पसंद करते हैं ज़रूर बताइएगा। तो अब इसमें कुछ मसाले और जो लहसुन कूट कर रखा है उसे डालना है। तो ये देखिए भिंडी आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकी है। इस समय आप फ्लेम चाहें तो मीडियम या लो कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाला है, इसमें जाएगा धनिया पाउडर, साथ में इसमें डाल देते हैं सब्जी मसाला। कोई भी आप सब्जी मसाला यूज़ कर सकते हैं जो घर में यूज़ करते हैं। थोड़ी सी इसमें काली मिर्च डाल देते हैं। इसी के साथ इसमें जाएगा लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ मैंने कुटी हुई लाल मिर्च डाली है, ये बहुत ही तीखी है और उसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। इसी के साथ मैंने थोड़ा सा इसमें डाल दिया है भरवा मसाला, जो बैगन भरवा मसाला होता है वही मैंने मसाला इसमें डाला है और कुटा हुआ इसमें लहसुन डाल दिया है।
सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हैं और जैसे ही आप इसे मिक्स करेंगे इतनी बढ़िया खुशबू आएगी मसाले और लहसुन की कि आपका मन करेगा कि बस आप इसे तुरंत खा लें। तो इसमें नमक भी डालेंगे, पर यह ध्यान रखिए कि नमक आपको एकदम आखिरी में डालना है। एक मिनट पहले जब आपको गैस बंद करना है उसके पहले ही डालना है, शुरू में नमक नहीं डालना है। तो मैंने यहाँ नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार और ये जो भिंडी की सब्जी है ये बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही सिंपल लगती है पर यकीन मानिए बहुत ही बढ़िया बनती है। तो आप इस तरह भिंडी की सब्ज़ी ज़रूर बनाएं। तो यहाँ मैं इसे एंजॉय करने वाली हूँ पराठे के साथ। आप इसे रोटी और पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं। ये ठंडी होने के बाद भी बहुत ही बढ़िया लगती है। तो यहाँ गर्मा गर्म मसालेदार भिंडी की सब्जी बिल्कुल तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही सिंपल है पर बहुत ही मज़ेदार ये भिंडी की सब्जी बनती है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। एक बार फिर से मिलते हैं ऐसी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।